दोस्तों इंडिया और कनाडा का जो मुद्दा था ना वो और भी बढ़ता ही जा रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ऐसा बताया जा रहा है कि जब यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडेन इंडिया आए थे उस टाइम के ऊपर भी उन्होंने जो निज्जर की जो किलिंग थी इसका जो मुद्दा था वो हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के साथ रेज किया था। तो अपने आप में बहुत ही ठीक है कंसर्निंग बात है कि इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हो रही हैं। ठीक है, थोड़ा सा इसमें फाइव आइज अलायंस का भी मुद्दा जिक्र हुआ है तो इसको भी थोड़ा Discuss कर लेंगे। इनफैक्ट मैंने आपको क्वेश्चन भी दिया था, तो ये सारी कुछ चीज़ें हैं जिनको आज हमें Discuss करना है। तो दोस्तों डेट है आज की 26 September 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर News Discussion के अंदर। देखो डिस्कशन स्टार्ट करेंगे, बट आप में से कुछ लोगों ने कमेंट्स में लिखा था कि सर हमें पीडीएफ नहीं मिल रही। देखो अगर आपने इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया हुआ तो पीडीएफ नहीं मिलेगी, ठीक है ना, क्योंकि पीडीएफ यहीं पे अपलोड होती है। तो the thing is आपको ये Telegram channel P W only S official जाकर ज्वाइन कर लेना है, यहीं पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। Plus at the same time हमारी जो टीम है ना कुछ क्विज वगैरह भी यहाँ पे कंडक्ट करवाती है, तो आप उन क्विज के अंदर भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, थोड़ा आपकी एमसीक्यू प्रैक्टिस भी बढ़ती रहेगी, तो मेक श्योर इसको कीजिए। Plus at the same time कुछ कम्युनिकेशन होता है तो वो भी यहीं इस particular P W only S official Telegram channel पर ही होता है। कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे ये भी बोला कि सर इसकी मंथली कंपाइलेशन दी, दे दिया करिए। देखो मंथली कंपाइलेशन ऑलरेडी मिलती है, जैसे फॉर एग्जांपल अभी आज सितंबर चल रहा है ना, पच्चीस, सॉरी छब्बीस September है आज, तो 26 September है तो जो पिछला महीना था अगस्त का उसकी मंथली कंपाइलेशन आपको ऑलरेडी अवेलेबल करवा दी गई है। I think around 5 September के आसपास आपको भेज दी गई थी इसी Telegram Channel के ऊपर। अब एक हफ्ते के अंदर आपका ये September महीना खत्म हो जाएगा, फिर 3-4 अक्टूबर के आसपास आपको पूरे September के आर्टिकल्स इकट्ठे करके वो भी मिल जाएंगे। तो इस Telegram Channel को अगर आपने नहीं ज्वाइन किया है प्लीज इसको ज्वाइन कर लीजिए, सारी चीजें आपको यहीं पे कम्युनिकेट करी जाती हैं। आगे चलते हैं। देखो एक कमेटी के बारे में हमें जानना है, जस्टिस गीता मित्तल कमेटी के बारे में। एक्चुअल में ना ये थोड़ा बस एक फैक्ट हो सकता है तो वो हमें पता होना चाहिए। एक्चुअल में आप जानते हो कि पिछले कुछ महीनों के अंदर ना मणिपुर के अंदर बहुत हिंसा हमें देखने को मिली। ऐसे टाइम के ऊपर ना हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है उसने कॉन्स्टिट्यूट किसको किया, जस्टिस मित्तल कमेटी को। यहाँ पर क्या हुआ, इनका फोकस था कि जो रिलीफ, रिहेबिलिटेशन, रिस्टोरेशन का काम है ना मणिपुर के अंदर, वो सारा प्रोसेस को ये देखें, उसको मॉनिटर करें, ठीक है ना। साथ ही साथ कि वहाँ के लोगों के अंदर रूल ऑफ लॉ को कैसे एस्टेब्लिश किया जा सकता है, लोगों का ट्रस्ट कैसे एस्टेब्लिश होना है, ये सारे काम किसके बताए गए, जस्टिस गीता मित्तल कमेटी के बारे में। तो कल को अगर प्रीलिम्स में पूछ ले कि एक कमेटी किससे ज़्यादा लिंक्ड है तो वो भी हम लिख देंगे। And at the same time कल को मेंस के अंदर हमें कुछ यहाँ पे वैल्यू एडिशन करनी हो तो वहां पर भी आप इस कमेटी का जिक्र कर सकते हो। अगले मुद्दे की तरफ बढ़ते हैं, that is Indian Air Force inducts first C two ninety five transport aircraft. यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर जी हैं, ठीक है, यहाँ पे इंडक्ट कर लिया गया है C two ninety five transport aircraft को। तो थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो एक्चुअल में होता क्या है ना कि जब भी हम बात करते हैं डिफरेंट डिफरेंट पर्पसेस की, फॉर एग्जांपल अगर मान लो कहीं पर ना हमें मेडिकल इवैक्यूएशन करना है, या फिर लेट्स से कुछ और डिजास्टर्स वगैरह के रिगार्डिंग कुछ काम करना है, या फिर सिग्नल इंटेलिजेंस करनी है, या फिर कई बार ना पेट्रोलिंग करनी है मैरीटाइम वाले एरियाज की, वहाँ पे देखना है कि कोई दुश्मन तो नहीं वहाँ पे आके बैठा हुआ या ऐसा कुछ हरकतें तो नहीं कर रहा। तो ऐसे टाइम के ऊपर ना हमारे जो इस तरह के एयरक्राफ्ट हमें हेल्प कर सकते हैं। तो वहाँ पर दो चीज़ें होंगी, एक तो हमारे जो ट्रूप्स हैं उनको भी कैरी किया जा सकता है, या फिर हमने कुछ कार्गो वगैरह भेजना हो, कुछ सामान भेजना हो, ठीक है ना, इवैक्यूएशन के टाइम के ऊपर मेडिकल इवैक्यूएशन करनी हो, वहां पर भी ये सारी चीज़ें करने के लिए ये सक्षम है आपका सी टू नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट। तो आई होप इसका जो पर्पज़ है ना वो तो आपको समझ आ गया होगा कि ये काम क्या करेगा जो हमारे पास सी टू नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ऐसे एयरक्राफ्ट इंडिया के पास पहले से है नहीं क्या जो हम नए कर रहे हैं? देखो हैं, पर एक्चुअल में ना इसकी पहले हम क्या करते थे, ए वी आर ओ एवरो करके सेवन फोर एट, ये एयरक्राफ्ट हमारे पास मौजूद थे, पर इनको लिए हुए हमारे पास लगभग साठ साल होने वाले हैं, तो काफ़ी उम्र हो गई है, ठीक है ना, इनकी भी, ठीक है, एयरक्राफ्ट की भी उम्र हो जाती है ना, तो काफ़ी पुराने हो चुके हैं, तो हम थोड़ा उनको नया इंडक्ट करने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं। अब एक चीज़ आपके दिमाग में और आएगी, सर क्या ये भारत में ही बने हैं पूरी तरह से? देखो एक्चुअल मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, दुनिया में ना ये ट्रांस एयरक्राफ्ट वगैरह बनाने के अंदर दो कंपनीज बहुत आगे हैं। एक आपने नाम सुना होगा एयरबस का और दूसरा नाम सुना होगा आपने बोइंग का। तो दरअसल में ये जो सी टू नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट है ना, ये आपके एयरबस के द्वारा बनाए गए हैं। अब पता फर्क क्या है, एक्चुअल में यहाँ पर हमारे पास टोटल 56 ऐसे एयरक्राफ्ट आने वाले हैं, ठीक है। इनमें से जो 16 बनेंगे ना, वो 16 कहाँ बनेंगे, वो बनेंगे स्पेन के अंदर, ठीक है। तो स्पेन से बनेंगे, वो इंडिया को दे दी जाएंगे। पर जो बाकी के 40 हैं, ठीक है ना, जो 56 में से 16 कम हुए ना, तो बाकी 40 बचे, ये 40 बनाए जाएंगे इंडिया के अंदर। जो हमारा मतलब जो एयरबस है ना, उसने टाटा वालों के साथ, ठीक है, यहाँ पे लिखा है T S L, Tata advance system limited, इनके साथ यहाँ पे पार्टनरशिप करी है, तो वो गुजरात के अंदर अकॉर्डिंगली बनेंगे, फिर हैदराबाद के अंदर भी कुछ चीज़ें बनेंगी। तो इस तरह से मेक इन इंडिया को भी थोड़ा बूस्ट मिलेगा। तो दोनों चीज़ें हैं, यहाँ पे स्पेन से भी बन के थोड़े एयरक्राफ्ट आ रहे हैं, बाकी यहाँ पे इंडिया के अंदर भी यहाँ पे पार्टनरशिप के साथ यहाँ पे बनाए जा रहे हैं। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। तो मेक इन इंडिया के अंदर आप इसका भी जिक्र कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। आगे चलते हैं, Discuss कर लेते हैं आई टू यू टू ग्रुप के बारे में। देखो पहली बात तो ये समझो, यहाँ पर चार कंट्रीज कौन सी हैं, चारों कंट्रीज का नाम है ये इंडिया, इसराइल, यूएस और यूएई, ठीक है। आई टू का मतलब इंडिया और इसराइल, और यू टू का मतलब यूएसए और यूएई। अभी जो यूएनजीए का सेशन चल रहा है, ठीक है ना, न्यूयॉर्क के अंदर, उसकी साइड लाइंस के अंदर ही इनकी यहाँ पे मीटिंग होती है। इस टाइम के ऊपर इन्होंने वर्क किया कि कैसे हम कहीं ना कहीं ना एक जॉइंट स्पेस वेंचर को यहाँ पे इन्होंने लॉन्च किया, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, हम स्पेस बेस्ड टूल्स के अंदर कहीं ना कहीं कोलेबोरेशन करेंगे ताकि किस तरह से हम चीज़ों को टैकल कर पाएँ। यहाँ पर एंटरप्रेन्योर्स वगैरह भी थे, ठीक है ना, एनवायरमेंटल क्लाइमेट चैलेंजेस को कैसे टैकल करना है, इसके रिगार्डिंग भी कॉपरेशन यहाँ पे हमें इंक्रीज होता हुआ इन कंट्रीज के बीच में देखने को मिला। एक्चुअल में ना इंपॉर्टेंट चीज आप नोटिस करो, आई टू यू टू को ना वेस्ट एशियन क्वाड के नाम से भी जाना जाता है। क्वाड के अंदर तो आप जानते हो कौन कौन सी कंट्रीज हैं, ठीक है, वहां पे आपका इंडिया हो गया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए हो गया। उसी तरह से वेस्ट एशियन क्वाड के नाम से इसको आई टू यू टू को जाना जाता है। इनके ना कॉपरेशन जो सेक्टर्स हैं वो धीरे धीरे बढ़ते ही जा रहे हैं, पर मेन छह कॉपरेशन सेक्टर्स कौन से हैं? आपका वाटर, एनर्जी, वाटर के अंदर आप जानते हो ना जो इसराइल है काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बाकी रिन्यूएबल एनर्जी हो गया और एनर्जीज हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, स्पेस सेक्टर मैंने आपको बताया, हेल्थ एंड फूड सिक्योरिटी, ये सारी चीजें हमें देखने को मिल जाती हैं। पहले इस ग्रुप का नाम क्या था, मतलब जब बनने के टाइम इसको बोला जा रहा था आई एफ ई सी, यानी कि international forum for economic cooperation. अब इसका नाम क्या है, आई टू यू टू है। ये आपको चीजें पता होनी चाहिए। यूपीएससी ने मेंस के अंदर भी ऑलरेडी इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन बना चुका है। ठीक है, कल हमने, कल नहीं, जब थोड़े दिन पहले हमने अब्राहिम अकॉर्ड देखा था ना, तो अब्राहिम अकॉर्ड के अंदर हमने देखा कैसे कहीं ना कहीं इसराइल के रिश्ते बाकी कंट्रियों के साथ बेहतर हो रहे हैं, उसके टाइम के ऊपर हमें ये चीज़ देखने को मिलती है। अब एक चीज़ और है कि ये चारों की चारों कंट्रीज जो है ना, दरअसल में अब्राहम, अब्राहमिक नहीं, आर्टेमिस अकॉर्ड्स की यहाँ पे पार्ट है। आर्टेमिस अकॉर्ड्स आप जानते होंगे, एक्चुअल में इंडिया ना, जब हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी अभी गए थे ना यूएसए की विजिट के ऊपर, अभी मतलब तीन चार महीने पहले जब यूएस गए थे, उस टाइम के ऊपर आर्टेमिस अकॉर्ड्स के ऊपर हमने साइन कर दिए थे, तो उस टाइम इंडिया ने यहाँ पे ज्वाइन कर लिया था यहाँ पे आर्टेमिस अकॉर्ड्स को। एक्चुअल में आप जानते हो ना कि यहाँ पर क्या हो रहा है, जो यूएस के डिफरेंट डिफरेंट मिशंस हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मून के रिगार्डिंग हो गया, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के रिगार्डिंग हो गया, तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। वहाँ पर इंडिया भी कोलैबोरेट कर रहा है, तो नासा और इसरो यहाँ पर कोलैबोरेट करेंगे। हमारे जो इंडियन साइंटिस्ट हैं उनको, जो एस्ट्रोनॉट्स हैं उनको भेजा जाएगा कहाँ के ऊपर, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के अंदर 2024 के अंदर यहाँ पे कोलैबोरेशन हमें देखने को मिलती है। तो और भी डिफरेंट डिफरेंट स्पेस के रिगार्डिंग, ठीक है ना, प्लानिटरी एक्सप्लोरेशन के रिगार्डिंग यहाँ पर कंट्रीज के बीच में कोलैबोरेशन आर्टेमिस अकॉर्ड्स के अंदर देखने को मिलता है। तो ये भी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। बाकी आप देख लो आई टी यू टी की इंपॉर्टेंस तो बहुत है, ठीक है ना, डिफरेंट डिफरेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स कैसे करने हैं, चाइना को कैसे हम इन्फ्लुएंस को जो बढ़ रहा है उसको कैसे टैकल किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। पर कुछ चैलेंजेस भी यहाँ पर हमें है, ठीक है। आप नोटिस कर रहे हो कि यहाँ पर यूएसए है, यूएई है, इसराइल है, इंडिया है, तो काफ़ी मुश्किल है थोड़ी चीज़ों के अंदर कॉपरेशन। जैसे फॉर एग्जाम्पल हो सकता है सारी कंट्रीज बस अपने आप को प्रायोरिटी देती रहे और एक्चुअल में पूरी ओवरऑल चीज़ों का सोचे ही ना, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल यूएस के लिए इंपॉर्टेंस क्या है कि ईरान को कैसे टैकल करना, ठीक है, ऑल्दो अब थोड़ा वो भी नज़दीक आ रहे हैं, थोड़ा दूरियां मिट रही हैं, पर कहीं ना कहीं अगर आप नोटिस करोगे इसराइल का जो आउटलुक है वेस्ट एशिया का वो थोड़ा अलग है, इंडिया और यूएई का अलग ही पर्सपेक्टिव है। तो यहाँ पे पर्सपेक्टिव्स के अंदर थोड़े से बदलाव हमें देखने को मिल जाते हैं। बाकी इन कंट्रीज के अंदर जो बिजनेस पीपल है उनका वर्किंग कल्चर काफ़ी डिफरेंट है। यूएस के अंदर एक पूरा ही कैपिटलिस्टिक वर्क काम करता है, यूएई के अंदर थोड़ा अलग तरह से काम होता है, ठीक है। तो वो चीज़ें भी कैसे मैनेज हो पाएंगी, ये भी कुछ क्वेश्चन मार्क यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़े, दैट इज श्योरिटी बॉन्ड्स। देखो श्योरिटी बॉन्ड्स का पहले तो मतलब समझ लो। जैसे मान लो ना कि मैं हूँ, ठीक है ना, मैंने अपना एक घर बनाना है, ठीक है ना, मैंने एक पर्सन को हायर किया, मतलब एक कॉन्ट्रैक्टर को मान लो हायर किया कि भाई तू मेरा घर बना के दे दे, ठीक है ना, और उसको पैसा वैसा भी जो भी था एक करोड़ मान लो दे दिया मैंने इसको, ठीक है। अब कल को दिक्कत पता क्या हो सकती है, हो सकता है ये कॉन्ट्रैक्टर मेरा घर टाइम पर बनाई ही ना, मैंने इसको बोला था एक साल के अंदर मुझे मेरा घर दे देना, पर दिया ही नहीं इसने, मतलब एक साल से ज़्यादा लगा दिया, या फिर जो एग्री हुआ था कि इस क्वालिटी का घर बनेगा उस क्वालिटी का इसने नहीं घर बनाया, तो मेरा तो भैया नुकसान हो गया ना, मेरा टाइम ओवररन, कॉस्ट ओवररन, ये सारी चीज़ें हुई। ऐसे टाइम के ऊपर ना मैं पता क्या करूंगा, मतलब एक तीसरे पार्टी यहाँ पे इन्वॉल्व करनी पड़ेगी। ये तीसरा पार्टी क्या करेगा, ये श्योरिटी देगा। किस चीज़ की श्योरिटी? ये श्योरिटी देगा कि हाँ भैया ये जो कॉन्ट्रैक्टर है ना ये आपको समय के ऊपर आपका घर दे देगा। अगर ना दिया तो, तो भैया ये जो श्योरिटी वाला बंदा है ना या जो श्योरिटी वाली कंपनी है, ये मुझे मेरे नुकसान, मेरे लॉस की भरपाई करेगी। This is known as surety bond, ठीक है। एक्चुअल में होगा क्या, ये कॉन्ट्रैक्टर ना एक तरह से इसको थोड़ा प्रीमियम देगा, मतलब जैसे आप इंश्योरेंस नहीं लेते एक तरह का वैसा ऐसा सिस्टम है, यहाँ पे कुछ ये प्रीमियम इसको पे करेगा, ठीक है। ये श्योरिटी वाला बंदा देखेगा इस चीज़ को पूरे अच्छे से एंड अकॉर्डिंगली मुझे एक तरह की श्योरिटी मिल जाएगी यार कि अगर मेरा कल को कुछ नुकसान भी होता है ना तो ये तीसरी पार्टी मेरे पास है। तो एक्चुअल में होता क्या है ना, ये इस तरह से वर्क करता है। तीन यहाँ पे पार्टीज हमें देखने को मिल जाती हैं। एक तो हो गया आपका प्रिंसिपल। प्रिंसिपल का मतलब क्या है, जो कॉन्ट्रैक्टर है ना उसी को यहाँ पे प्रिंसिपल बोला जाता है। श्योरिटी वाले जो थर्ड पार्टी है, ठीक है, जिसने यहाँ पे आपकी गारंटी दी, जो इंश्योरेंस कंपनीज वगैरह हो सकती हैं। और तीसरा क्या है, ओब्लाइजी। ओब्लाइजी मतलब मैं, मैं, ठीक है ना, जिसने काम करवाना था। अब मान लो हमारी सरकार ने ये काम करवाना है, सरकार ने कुछ भी इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट बनाना है, तो सरकार उस केस में ओब्लाइजी हो जाएगी। प्रिंसिपल जो वो होगा जो कॉन्ट्रैक्टर है, ठीक है ना, एंड जो तीसरी पार्टी है जो यहाँ पर गारंटी देगी कि हाँ यार ये काम वगैरह अच्छे से हो जाएगा। तो इस तरह से ये चीज वर्क करती है, राइट। अभी मुद्दा क्या है, हमारी सरकार ना इसको लेकर आ चुकी है पिछले तीन साल के अंदर, पर कहीं ना कहीं ना जिस हिसाब से हमने सोचा था इसको लॉन्च करने का या फिर इसके जो बेनिफिट्स हम सोच रहे थे कि काफ़ी बढ़िया जाएगा, वैसा जा नहीं रहा ये। काफ़ी सारी टेक्निकल और फाइनेंशियल कुछ इश्यूज आ रहे हैं, उस वजह से दिक्कत आ रही है। मीनिंग आपको मैंने समझा ही दिया, थ्री पार्टी कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। श्योरिटी के बारे में, प्रिंसिपल के बारे में, ओब्लाइजी के बारे में आप सभी चीज़ें जान चुके होंगे। कोई भी डिफॉल्ट होता है, डेट होता है या फिर प्रोजेक्ट वगैरह ढंग से काम नहीं होता, तो वहां पर श्योरिटी वाला चीज़ कहीं ना कहीं उनको हेल्प कर देती है। बाकी बहुत ज़्यादा आपको इसकी ब्रॉड कैटेगरीज के अंदर जाने की जरूरत टू बी वेरी ऑनेस्ट नहीं है, पर आप थोड़ा सा आइडिया ले लो। एक कॉन्ट्रैक्ट श्योरिटी बॉन्ड्स होते हैं, कमर्शियल श्योरिटी बॉन्ड्स हमें देखने को मिल जाते हैं। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने तो ये इशू किए हैं, पर उसके अलावा किसी ने भी ना इसके अंदर कोई खास रुचि नहीं दिखाई है। इस वजह से थोड़ा सा ना जितना हमने सोचा था उतने सक्सेसफुल अभी तक नहीं देखने को मिले हैं श्योरिटी बॉन्ड्स पर। आइडिया हमें जरूर इसका पता होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे चलते हैं, दीनदयाल उपाध्याय जी के बारे में Discuss कर लेते हैं। देखो बहुत सारी स्कीम्स आप देखते रहते होंगे जिनके अंदर ना नाम दीनदयाल उपाध्याय जी का होता है। तो एक्चुअल में अभी क्या हुआ है, प्रधानमंत्री जी ने इनको ट्रिब्यूट दी है इनके बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर। तो इनका जन्म जो हुआ था पच्चीस September 1916 को हुआ था। कहाँ पर? मथुरा डिस्ट्रिक्ट के अंदर इनका जन्म हमें देखने को मिलता है। 1942 ऑनवर्ड्स ये जो आरएसएस है, ठीक है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, उसके मेंबर बन गए। इनके ना कुछ बुक्स के आप नाम ध्यान रखो, मतलब एक्चुअल में उसी वजह से मैं ये टॉपिक लेकर आया हूँ। ये जर्नलिस्ट थे, राष्ट्र धर्मा डेली के अंदर एडिटर की तरह काम किया, पंचजन्या के अंदर, एंड एक कॉलम लिखा करते थे political diary for the weekly the Organiser. इनका मंत्र क्या था कि न्यूज़ को भैया बिल्कुल भी डिस्टॉर्ट नहीं करना, ठीक है ना। जो आजकल हम अक्सर बात करते हैं ना फेक न्यूज़ की, पेड न्यूज़ की, इन्होंने बोला कि नहीं, न्यूज़ जैसी होनी चाहिए बिल्कुल वही होनी चाहिए, कोई डिस्टॉर्शन उसमें ना हो। ये कुछ कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, ये इंपॉर्टेंट है। जैसे फॉर एग्जांपल सम्राट चंद्रगुप्त, ये इनका लिटरेरी कॉन्ट्रीब्यूशन है। Jagat Guru Shankaracharya, political diary, integral humanism, ठीक है ना, एकात्मा मानवत, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं लिटरेरी कॉन्ट्रीब्यूशन इनके जो आपको ध्यान में रखने हैं। बाकी फिलोसफी इनकी कहीं ना कहीं ना गांधी जी के साथ काफ़ी मैच करती है। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। अगर आप नोटिस करोगे ना तो जैसे इनका आइडिया था वो गांधीयन सोशलिज्म की तरह ही था कि हमें ना स्मॉल यूनिट्स के अंदर प्रोडक्शन करनी चाहिए। बाकी अंत्योदय जो गांधी जी भी कहते थे, welfare of poorest of the poor, ठीक है ना, उनकी यहाँ पे बात करी गई है। भारतीयता, धर्म, ठीक है, धर्म राज्य, इनके कुछ आइडियाज यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। बाकी इनकी देखो जो फिलोसफी है कहीं ना कहीं इनके अंदर आपको देखने को मिल जाएगी कि मोलैरिटी, पॉलिटिक्स के अंदर आपकी मोरालिटी होनी चाहिए, ठीक है ना, एंड कहीं ना कहीं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रियलाइजेशन, तो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। स्वदेशी भी आप नोटिस करोगे, ये भी कहीं ना कहीं गांधी जी का ही आइडिया है, तो उसी डायरेक्शन में थोड़े इनके विचार मिलते जुलते हमें देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे चलते हैं, that is five eyes alliance. मैंने आपको बोला भी था, ठीक है, कि हम इसको Discuss करेंगे। एक्चुअल में ना आप नोटिस करना, यहाँ पर पांच कंट्रीज की बात हो रही है। पांच कंट्रीज सर कौन सी हैं ये आपको देखने को मिलेंगे आपका, ठीक है, यूएसए हो गया, और यूएस के जो कुछ मित्र हैं जैसे for example United Kingdom, Canada, Australia, New Zealand, ये पांचों कंट्रीज के बारे में आपको पता होने चाहिए। एक्चुअल में वर्ल्ड वॉर टू के आसपास ना कहीं ना कहीं इसका फॉर्मेशन हुआ था। उसके बाद दुनिया की कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वहां पर ये उसको एक्सचेंज करते हैं, तो अपने अपने शेयर्ड जो नेशनल इंटरेस्ट है ना उनको इंप्रूव करने के लिए ये इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज इनके बीच में देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। एक्चुअल में इसके बारे में ना बहुत ज़्यादा पब्लिकली अवेलेबल नहीं है, थोड़ा ना अगर आप नोटिस करोगे थोड़ा ये पर्दे के पीछे काम करता है, पर आपस में इन्फॉर्मेशन वगैरह एक्सचेंज करते हैं कहीं ना कहीं अपने कॉमन प्रिंसिपल्स के ऊपर बेस होते हुए। काफ़ी हद तक इनकी लैंग्वेज भी शेयर्ड है, ठीक है ना, और निकले भी कहीं ना कहीं यूके से ही हैं सारे कंट्रीज, कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली डिपेंडेंट है, तो वहीं से ही इनके साथ जो आप इनको ट्रेस कर सकते हो। ये कंट्रीज के नाम आपको डेफिनेटली पता होने ही होने चाहिए। ये इनफैक्ट ना मैंने आपको कल Homework दिया था कि इनमें से पांचों कंट्रीज कौन है जो आपकी फाइव आइज अलायंस का पार्ट है, तो बहुत सिंपल आंसर अब तो आप दे पाओगे, इसका ऑप्शन नंबर ए ही है, USA, UK, Canada, Australia and New Zealand, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा एक और छोटा सा टॉपिक है ग्लोबल कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव। तो जो अभी हमारे इंडिया ने और साथ साथ यूनाइटेड नेशन ने, इन्होंने मिलकर एक joint capacity building initiative start किया है।
ये किसके लिए है? ग्लोबल साउथ के लिए। देखो इंडिया का आप जी ट्वेंटी का भी एजेंडा देखो, वहां पर भी हमने ना ग्लोबल साउथ को आगे प्रमोट किया है, ठीक है। जो डेवलपिंग कंट्रीज, जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं, उनकी आवाज़ आगे लेके के आना, आगे ले लाने के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। तो यहाँ पर भी ना ग्लोबल कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव के थ्रू भी हम वही चीज़ करने की ना कहीं कोशिश कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया ने देखो अच्छा खासा डेवलपमेंट दिखाई है, काफ़ी तेज़ी से हमारी इकोनॉमी ग्रो करी है, तो कैसे हमारी जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, एक्सपर्टीज़ हैं, वो बाकी कंट्रीज़ के साथ हम शेयर कर पाएँ, ट्रेनिंग कर पाएँ उनकी, तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। इसके साथ में जो यूएन इंडिया टीम है और आपकी जो Bill and Melinda Gates Foundation एक तरह की एनजीओ है, ये यहाँ पर भी पार्टनर करेगी इस चीज़ के रिगार्डिंग कि कैसे इसको शेयर किया जा सकता है। तो यहाँ पर फोकस यही होगा कि इंडिया और यूएन दोनों मिलकर ये चीज़ को कर पाएँ, ठीक है। पिछले टाइम्स के अंदर भी ये चीज़ करी है, थोड़ा आगे भी हम करेंगे। साउथ साउथ कॉपरेशन भी इसके अंदर बढ़ेगा और डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो हमें ट्वेंटी थर्टी तक अचीव करने हैं वो भी सारे अचीव कर पाएंगे। डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर मैंने ये भी आपके साथ Discuss किया हुआ है, उसको भी हम आगे कैसे लेके जा सकते हैं, ये सारे यहाँ पर हमने जो जी ट्वेंटी के अंदर बात करी थी वो सारे यहाँ पे उनको फर्दर यहाँ पे लेकर आया जाएगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं आज के बेसिस के ऊपर, ठीक है। ट्रू फॉल्स के अंदर आपको मुझे बताना है कौन से सही है कौन से गलत है। और ये वाला क्वेश्चन कल हमने Discuss किया था, मतलब क्वेश्चन नहीं, ये टॉपिक हमने कल Discuss किया था, इसका मुझे आप नीचे कमेंट्स में आंसर बताओगे इनमें से कौन सा ठीक है, आपकी रिवीजन भी हो जाएगी। और दूसरा क्वेश्चन प्रिविलेज कमेटी के रिगार्डिंग रहेगा, ठीक है ना। कल जो मैंने आपको Homework दिया था क्विकली एक बार उसका मैं आंसर बता देता हूँ। पहला था कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, क्या जो अलग अलग तरह की आर्कियोलॉजिकल एक्टिविटीज हमारी कंट्री के अंदर है, एक्चुअल में ना ये थोड़ा स्टेटमेंट इसमें बदल गया था, ठीक है ना, तो आई थिंक ये थोड़ा चेंज है, तो जो भी था आई थिंक इसका ट्रू आंसर था, ठीक है, मुझे याद नहीं आ रहा एग्जैक्टली, वो थोड़ा आई थिंक मैंने कुछ चेंजेस किए थे इसके अंदर, थोड़ी स्टेटमेंट गड़बड़ थी, बट एनीवेज इसको आप ना इग्नोर कर दो, ठीक है। वो कल कुछ पीपीटी के अंदर ना कुछ चेंजेस आ गए थे। क्वाड की बात करें, क्वालिटी सिक्योरिटी डायलॉग की बात करें, तो क्या ये इंडिया, जापान, यूएसए और फ्रांस के अंदर है? नहीं, अभी तो बताया ये चौथी कंट्री ऑस्ट्रेलिया है, फ्रांस थोड़ी है, तो ये आपका फॉल्स हो गया। क्या लोकसभा के अंदर दस मेंबर होते हैं प्रिविलेज कमेटी के अंदर? नहीं, ये बात गलत है, आपके फिफ्टीन मेंबर्स देखने को मिलते हैं, तो ये थर्ड स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाएगी। एक क्वेश्चन तो मैंने अभी Discuss कर ही लिया फाइव आईज वाला, अब्राहम अकॉर्ड वाला बता देता हूँ। अब्राहम अकॉर्ड भी वैसे हमने पढ़ा ही हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पर इसका आप नोटिस करोगे, यहाँ पर आपको जो कंट्रीज देखने को मिलती हैं अब्राहम अकॉर्ड के अंदर, वो आप जानते ही होंगे कि कौन सी कंट्रीज हैं। आपका यूएई तो था ही, ठीक है ना, उसके अलावा आपका इसराइल और आपका बहरीन, ये तीन कंट्रीज हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ये तो मैंने बता ही दिया। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो इस लेक्चर पे, इस सॉरी Telegram Channel पे आप डेफिनेटली जा सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थी आज की डिस्कशन, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.